सावनेर nagpur महामार्ग पर करीब तीन किलोमीटर दूरी पर स्थित श्री कृष्ण कॉटन मिल मालक संचालक की दबंगाई से मालेगांव और आसपास के गांवों के नागरिकों को चर्म रोग, खुजली, आंखों की समस्या, एलर्जी की तकलीफें होना आम बात है। अब तो श्री कृष्ण कॉटन मिल के संचालकों द्वारा पर्यावरण के सभी नियमों को धता बताकर मिल से निकलने वाला सारा वेस्ट राष्ट्रीय महामार्ग के किनारे डालने से रोजाना छोटे-मोटे हादसों के साथ गंदगी और बदबू के साथ ही मुख्य महामार्ग पर उक्त गंदगी फैलने लगी है। किसी भी कंपनी की स्थापना क्षेत्र में रोजगार उपलब्धता और विकास का प्रतीक माना जाता है, लेकिन कुछ कंपनी मालक संचालक अपने मनमाने आचरण और व्यवहार के कारण उस क्षेत्र के लिए समस्याओं का सबब बन सारे नीति नियम कायदे कानून को ताक में रख ग्रामवासियों की जिंदगी से खेलने पर उतारू हो जाते हैं। ऐसे ही मामला सामने nagpur महामार्ग पर मालेगांव स्थित श्री कृष्ण कॉटन मिल के संचालकों की लापरवाही से उजागर हो रहा है। श्री कृष्ण कॉटन मिल में किसानों का कपास खरीदकर उस पर जारी प्रक्रिया के दौरान उड़ने वाले कपास से क्षेत्र में रहने वाले लोगों को खुजली, चर्म रोग, आंखों की बीमारियां, एलर्जी आदि के साथ ही महामार्गों से गुजरने वाले वाहन चालक भी इनके चपेट में आने से यहां आए दिन हादसे होते रहते हैं। साथ ही मिल प्रबंधन द्वारा कंपनी का सारा वेस्ट कंपनी की दीवार से सटे मुख्य महामार्ग और करीब से बहने वाले नाले में डालकर खुलेआम पर्यावरण की धज्जियां उड़ाई जा रही है। संबंधित विभाग समय रहते हरकत में ना आया तो बड़े हादसों के साथ ही क्षेत्र के नागरिक विविध चर्म रोग, एलर्जी से ग्रसित तो होंगे ही, साथ में बारिश के मौसम में उक्त कचरे की सड़ांध और गंदी बदबू से पर्यावरण दूषित होकर सांसों संबंधित बीमारियां फैलने का धोखा निर्माण हो रहा है। उक्त विषय पर अनेक ग्रामवासियों ने निवेदन करने पर कंपनी संचालकों के दबंग रवैये और जा तेरे से जो बनता है वो कर ले बोल सुनाई पड़ते हैं। हजारों नागरिकों के स्वास्थ्य से खेल अपनी मनमानी कर पर्यावरण को नुकसान पहुंचाकर माल लपेटने में लगे कंपनी संचालक और प्रबंधन पर सावनेर उप विभागीय अधिकारी अतुल मेहत्रे, तहसीलदार प्रताप वाघमारे और संबंधित विभागों ने विशेष ध्यान देकर विकराल बनती जा रही है। इस समस्या से निजात दिलाने और श्री कृष्ण कॉटन मिल के सभी मालक संचालक प्रबंधन पर कठोर मामला दर्ज कराने की मांग पत्रकार किशोर ढुंडेले, मालेगांव ग्रामवासी और समाजसेवियों ने की है। सावनेर से INBCN NEWS के लिए किशोर ढुंडेले की रिपोर्ट।